शुकी बी ओपो नेलो 7 प्रो जो इंडिया में जल्दी ही लॉंच होने वाला है ओपो इंडिया ने हाल ही में ट्वीट किया है साथ में माइक्रो साइट में भी देखने को मिला है और फोन फ्लिपकार्ट में मिलने वाला है ACTs भी आई है दोस्तो आज में ओपो रेनो 7 प्रो का अन्बोक्सिंग और फर्स्ट इंप्रेसन बताने वाला हूँ जो इंडिया में जल्दी ही लॉंच होने वाला है विदाउट वेस्टिंग टाइम सबसे पेले फोन के अन्बोक्सिंग से सुरू कर लेते हैं तो ये है ओपो रेनो 7 प्रो का वाइट कलर में बॉक्स बॉक्स के उपर फोन की ब्रांडिंग मिल जाती है बॉक्स के प्लास्टिक फ्रेप को रिमूव कर लेते हैं और बॉक्स के लीड को ओपन कर लेते हैं यह 658 का Fast Charging Adapter, जो कितने टाइम में फोन को चार्ज करेगा वो में आगे बताने वा रहा हूँ, और यह है वाइट कलर में Type-C 2A केबल, अब बात करते हैं फोन की डिजाइन और बिल्ड की, फोन का बेक देखे तो ब्लू कलर में देखने को मिल जाता है, लेकिन बेक में क्रोस जाती है, और साथ में ग्रेडियन फीनिस बेक दिया गया है, यानि फोन का एंगल चेंज करने से आपको डिफरेंट कलर्स देखने को मिल जाएंगे, और जो फोन का बेक है वो गलास का बना है, बोटम में फोन की ब्रान इंग बिल जाती है, आप लेप में त्रिपल केमरा म प्रेम एरो अइपोन हैं करीद केस्क्रेशन पिरुम मॉडूल डिजाइन, केमेरा सब के बारे में इन डेफ्थ देखना है, तो मैंने जो उपर एनो 7 Pro का रिव्यू किया था, उसमें देखने को मिल जाएगा, जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्सन में मिल जाएगी, जरूर से देख ले, यहां पे तो मैं सिर्फ थोड़ा अन्बोक्सिंग और ओवर्व्यू ही देने वाला हूं, फून के फ्रन्ट की बात कर तो इस बार फ्लेट डिस्प्ले मिल जाती है, जो उपो रेनो 6 Pro में काओड मिलती थी, फून में 6.55H की पंचछोल वाली एमूलेट डिस्प्ले मिल जाती है, श्क्रीन में बेजल और चीन काफी पतली मिल तक मिल जाती है चुछ बहुत ही अच्छी बात है और ओर ओर फोन की डिस्प्ले काफी अच्छी मिल जाती है क्योंकि साथ में स्टीरियो स्पीकर्स भी मिल जाते है तो यहां पर TV सीरीज मुवी देखने का एक्स्पिने बहुत ही डासू मिलेगा ओपो रेनो 7 pro में परफॉमं चानी से खेल सकते हैं कई भी लेक देखने को नहीं मिलेगी एवल एवरेज फ्रेम रेट भी अच्छी मिल जाती है तो अबर ओर परफॉमंस तो फोन में अच्छा ही मिलेगा ओपो रेनो 7 pro में के मेरे की बात करे उससे पहले दोस्तों आपको तो पता है यह लेटेस्ट फो के कैमेरे की फोन में 32 मेगा पीकिछल का स्ोनी IM X709 सेंसर लगा है और यह सबसे पहला फॉन जहा पर यह सेंसर मिलता है और सेंसर की साइज बड़ी है तो यहां पर लो लाइट में काफी अच्छी फोटो मिल जाएगी रिर फेसिंग बिक केमरा सेट अप मिल जाता है जहांत पे प्राइमरी 50MP का Sony IMX 766 sensor मिल जाता है, वो तो पता ही है, एक flexib sensor यह, 8MP का ultra wide sensor मिल जाता है, जो 119 degree field of view को cover करता है, और आखरी में 2MP का macro sensor मिल जाता है, और आप यहाँ पे photos के samples देख सकते हो, और Oppo Reno 6 Pro के साथ comparison भी देख सकते हैं, photos काफी अच्छे मिल जाती है, और दोस्तों, मैंने Oppo Reno 7 Pro के review वाले वीडियो में detail camera test बता है, वहाँ पे आप जाके देख सकते हैं detail में, Oppo Reno 7 Pro में OS की बात करें, तो Color OS 11 पे चलता है, जो बना है Android 11 के उपर, लेकिन इंडिया में Color OS 12 के साथ launch हो सकता है, जो Android 12 के उपर बना होगा, Oppo Reno 7 Pro में बैटरी की बात करें, तो 4500 mAh की बैटरी मिल जाती है, जो average use पे एक दिन आसानी से चलेगी, बैटरी को चार्ज करने के लिए 65 weight का चार्जर मिल जाता है, जो बैटरी को तेजी से चार्ज कर देगा, करीब 38 से 40 minute में बैटरी को 0-200% चार्ज कर देगा है, Oppo Reno 7 Pro की इंडिया में जो प्राइस की बात करें, तो करीब 41,000 से 43,000 तक आ सकता है, ऐसी यूमर साई है, प्राइस मुझे थोड़ी ज्यादा लागी, कंक्लूजन पर आये तो फोन में डिस्पले सुपब मिल जाती है, मुल जाती है, डिजाइन भी काफी अच्छी मिल जाती वैसे Oppo Reno series की जो प्राइजे वो थोड़ी ज्यादा ही होती है, तो दोस्तो आप क्या सोचते है, ओपो Reno 7 Pro के बारे में कौन सा फीचर आपको अच्छा लगा, और कौन सी प्राइस रेंज में इंडिया में लॉंच होना चाहिए, मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर सरूर बता हैं, तो दोस्तों मिलते हैं अगले लेटेस्ट टेक अपडेट के साथ, तब तक के लिए थैंक्स पर वोचिंग, have a great day and keep smelling.